हाई गैस इमपावर आफ लेंड यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है गैस आज बहुत ही जबजस्ट व्यूडियो लेकर आया हूँ आपके साथ में क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो परिशान होते हैं यूटूब को लेकर अपने कंप्यूटर लेफटॉप में कैस यूटूब पर चीज़े देखें कई सारे लोग हैं जो गूगल क्रॉम किसी भी ब्राउजर मायक्रोसॉफट एज ब्राउजर के साथ में चाते हैं देखते हैं यह बट फो मजह नहीं मिल पाते हैं कि आप अपने computer या laptop में कैसे YouTube install कर सकते हैं अगर आप अपने uninstall program में जाके चेक करोगे जहाँ पर आपके software install होते हैं वहाँ भी दिखाई देगा कि आपके computer या laptop में YouTube install है अगर आप अपने start window button दबाओ के वहाँ YouTube लिखोगे YouTube app आएगा ना कि कोई browser आएगा तो उस तरीके से आपको YouTube अपने laptop में चलाने को मिलेगा अगर आपको YouTube चलाना है तो आप जाके अपने YouTube app पे एंटर करोगे आपका YouTube खुल जाएगा यानि कि यह किसी भी प्रकार का हम किसी भी website का URL या फिर ऐसा कुछ हम favorite या icon create नहीं करवाएंगे अगर आपको भी YouTube की जरूरत अपने laptop या computer में तो इस वीडियो को end तक जरूर देखना तब भी आपको सारी चीज़े समझ में आने वाली है तो चलिए सबसे पहले मैं चलता हूं अपने laptop पर और बिल्डो की प्रेस करता हूं देखता हूं कहीं मेरे laptop में पहले से YouTube इंस्टॉल तो नहीं है तो यहां पर आ गया अब यहां पर मैं YouTube टाइप कर लेता हूं यह YouTube Social Media Platform तो बोल रहा है बट YouTube आप ऐसा यहां कुछ नहीं बोल रहा है अगर आपके laptop यह computer में internet connect होगा तो YouTube Social Media Platform अगर यह बोलता रहता है तो यानि कि अब यहां से यह ज़रूर पता हो गया कि मेरे laptop में कोई भी YouTube नाम का app डाउनलोड नहीं है अब यहां पर मैं चलता हूं अपने Microsoft Edge ब्राउजर में अब वहीं पर आपको मैं बताने वाला हूं अब Microsoft Edge ब्राउजर में आप अब गईज यहां पर आप अपने ब्राउजर में आजाना है Microsoft Edge के ब्राउजर में अब आपको यहां पर टाइप कर देना है YouTube.com अब मैंने YouTube.com टाइप किया है इंस्टॉल का बटन मिलेगा YouTube एप अबेलेबल इंस्टॉल बटन तो यहां पर मैं टाइप या शिफ्ट टाइप करता हूं YouTube.com टाइप किया ले रहा हूं आपको यहां पर टाइप या शिफ्ट टाइप करके फाइंड करना है तो यह प्रोफाइल है इस तरीके से मैं शिफ्ट टाइप कर रहा हूं अब जो कि मैं आपकोई फैब्रेट में आइड वगरा नहीं करा रहा हूं कि पेस का शॉटकट क्रियेट कर वा हूं आपको प्रोपर एप ही इंस्टॉल करवाने वाला हूं दो यह पी नहीं करनाहिए यह भी नहीं करनाहिए पहिल स रून्स प्रोप एप अफ से सुंौन। एप अप अविलबल इंस्टॉल आप वैल बेडलाब सॉच 0 YouTube app publisher www.youtube.com this site can be installed as an application it will open in its own window and safely integrate with windows features install button to activate press space bar install button space bar pay enter zero YouTube Microsoft Edge app bar tool bar app available install YouTube button menu press space to activate the menu then navigate with arrow keys read aloud this page control plus shift plus you toggle button to toggle the state press space bar opening new tab loading page address and search bar edit searcher enter web address type in text control plus pin to start check create desktop auto start on device login check box not check allow button to activate press space bar enter YouTube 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 guide button YouTube home link skip navigation YouTube home link guide button YouTube button menu open sidebar search open sidebar search control refresh button back button back button Builder show YouTube YouTube app press right to switch preview YouTube folder list view micros delle 터κ पर आके मैं अपने बटन पर जाता हूं तो आपने देखा कि जैसे की YouTube आ रहा है और कुछ वहां पर सिर्फ मैंने अलाओ किया इंस्टॉल किया अब जैसे कि मैं अपने सर्च बटन पर आता हूं अब यहाप देखिए मैं YouTube टाइप करता हूं यूट्यूब आप प्रेविए यूट्यूब आप आ गया यानी मेरे कंप्यूटर में आ गया अब इसे मैं अनिस्टॉल प्रोग्राम में भी चल के देखने ता हूं यह मैं अपने कंप्यूटर में इस्टॉल प्रोग्राम गाइज वो है जितने भी मेरे कंप्यूटर में सॉफ्टेर इंस्टॉल होते हैं वो दिखाता है तो यहाँ पर यहां पर भी सो साइट नहीं किया है अपिर यहां एक बारे से फिलहाल यहां पर मैं देख लेता हूं यहां पर मैं देख लेता हूं अब इसे मैं इस पर दरता हूं यहां पर लिंग वगरा आ रही है यह एक प्रकार का मैं क्रोसॉफ्ट जो इस ब्राउजर है वो इंटर्नली इस पर काम करता है बट इसका मतला यह नहीं कि आपको ब्राउजर के अपिक्षा इस पर ज्यादा अच्छा रिजर्ट मिलेगा क्योंकि आपको यहां पर किसी भी प्रकार की और भी दूसरी वेबसाइट नहीं आएगी कोई सर्च सजेशन्स नहीं आएगा सिर्फ यूटूब ही आएगा तो यह एक बहुत सी बात है कि जो हम यूटूब के अंदर करते हैं यहां पर कोई एड्रेस पर जो होता है वो सब कुछ भी नहीं आएगा सिर्फ यूटूब आएगा सर्च बटन तो सर्च विद्यूर वइस बटन तो यहां पर कुछ भी सर्च कर सकते हैं सटेंग्स बटन साइन लिंक साइन बटन नाविगेशन रीजिन पोटाब सेलेक्टेड जैसे हमारे मोबाइल में आता है और यहां पर डिफरेंट डिफरेंट टैब भी होंगे तो यहां पर आप अपने कंप्यूटर के जो सर्च वीडियो हैं वो भी देख सकते हैं और इसी तरीके से तो इस तरीके से अप के अंदर आता है सब कुछ वो हम हर एक चीज यहां पर कर सकते हैं तो इस तरीके से अभी यहां चाहना तो एपने डेक 돈र पर भी यह तो यूटॉप वीडियो हम चाहने तो यूटॉप पर ही आपके सकते हैं इसके लिए यूटॉप वाप पर आके अप्लिके से हैं काैощ एक मत्तॉप स्च्च 56 प्लाप L t YouTube music, see web, YouTube videos, YouTube downloaders, YouTube to MP3, YouTube online, find results in folders, find results in documents, find results in settings, tab editable apps, search box edit, find results in search escape, escape, desktop. आपको करने के लिए आपको माउस से लाना होगा desktop पर, तो वो मैं किसी दूसरे वीडियो में बता दूँगा कि कैसे करना है, फिलहल आप इस तरीके से अपने laptop या computer में YouTube एप को install कर सकते हैं, Microsoft S browser के थूरू, तो उमेद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, अगर पसंद आया है, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, और चैनल को अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए, वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए, तो कि मैं ऐसी ही वीडियो जहां पर बनाता रहता हूँ,